हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल govind math lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा आठ गणित विषय के workbook दो हज़ार तेईस चौबीस के कार्यपत्रक दस को हल करना सीखेंगे। बच्चों, आपके गणित विषय की workbook के कार्यपत्रक एक से लेकर नौ तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर बच्चों चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप सभी कार्यपत्रक के हल को आसानी से देख सकते हैं। बच्चों, कार्यपत्रक दस में हम तीन अंकीय संख्याओं को दो अंकीय संख्याओं से भाग देना सीखेंगे। यानी बच्चों, जो तीन अंकों वाली संख्या है उस तीन अंकों वाली संख्या में बच्चों हम दो अंकों वाली संख्या से भाग देना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक दस में हम तीन अंकों वाली संख्या में दो अंकों वाली संख्या से भाग देना सीखेंगे। तो बच्चों चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, पहला प्रश्न है हल कीजिए। यहाँ पर हमें बच्चों आठ सौ छियानवे के अंदर आठ सौ छियानवे के अंदर बच्चों भाग किसका देना है, अट्ठाईस का भाग देना है। तो बच्चों पहले मैं अट्ठाईस का पहाड़ा यहाँ पर थोड़ा सा लिख लेता हूँ। तो अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी कितना होता है बच्चों छप्पन, अट्ठाईस तिया बच्चों कितना होता है चौरासी, अट्ठाईस चौक एक सौ बारह। हमें इतनी ही जरूरत पड़ेगी। तो बच्चों देखो, अट्ठाईस के पहाड़े में नवासी नहीं आता, लेकिन इससे कम क्या आता है बच्चों, चौरासी आता है। कितनी बार आता है बच्चों, तीन बार आता है। तो यहाँ ऊपर हम कितना लिख देंगे, तीन। यहाँ पर कितना लिखेंगे बच्चों, चौरासी। बच्चों नौ में से चार गया तो पांच, आठ में से आठ गया तो जीरो, ऊपर से उतारा छह। बच्चों अट्ठाईस के पहाड़े में छप्पन कितनी बार आता है, दो बार। तो अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन में से छप्पन गया बच्चों तो कितना आ गया, जीरो। यानी इसका जो भागफल है वो बच्चों भागफल कितना आ गया बच्चों, भागफल आ गया बत्तीस। और बच्चों शेषफल कितना आ गया, शेषफल आ गया बच्चों जीरो। ठीक है, शेषफल जीरो और भागफल आपका बत्तीस। आगे बच्चों ख, नौ सौ पच्चीस में बच्चों भाग देना है सैंतीस का। तो बच्चों सैंतीस का पहाड़ा यहाँ मैं साइड में थोड़ा लिख लेता हूँ। सैंतीस एकम सैंतीस, सैंतीस दूनी चौहत्तर, सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह और सैंतीस सौ बच्चों एक सौ अड़तालीस होता है। तो बच्चों कितना है, बारानवे। तो देखो बच्चों बारानवे से कम क्या है, चौहत्तर। तो यहाँ पर कितनी बार भाग गया है, दो बार। कितना आएगा बच्चों, चौहत्तर। माइनस करेंगे बच्चों, बारह में से चार गया तो आठ, आठ में से सात गया तो एक, ऊपर से उतारा बच्चों कितना, पांच। कितना उतारा, पांच। तो बच्चों सैंतीस के पहाड़े में जो एक सौ पिचासी है वो कितनी बार आते हैं बच्चों, वो आते हैं आपके पांच बार। तो यहाँ पर बच्चों हम लिख देंगे पांच। कितना लिखेंगे, पांच। कितना आएगा, एक सौ पिचासी। तो बच्चों एक सौ पिचासी में से एक सौ पिचासी गया तो जीरो, यानी आपका भागफल कितना आ गया बच्चों, आपका भागफल आ गया पच्चीस। और शेषफल कितना आया बच्चों, शेषफल आ गया जीरो। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ग, हमें आठ सौ पच्चीस में बच्चों किसका भाग देना है, पंद्रह का भाग देना है। बच्चों पंद्रह का पाड़ा मैं थोड़ा लिख लेता हूं इधर। तो बच्चों पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह सौ साठ, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पंद्रह सिंह नब्बे। तो बच्चों यहाँ पर कितना है बयासी। तो कितनी बार जाएगा बच्चों, पांच बार। कितना आएगा बच्चों, पिछहत्तर। तो यहाँ पर हम लिख देंगे पिछहत्तर। बच्चों बारह में से पांच गया तो कितना आया सात, और सात में से सात गया तो जीरो। फिर बच्चों ऊपर से उतारा पांच, तो बारह पंद्रह पंजे पिछहत्तर, वापिस कितना आएगा पांच। पिछहत्तर में से बच्चों पिछहत्तर गया, कितना आ गया जीरो। यानी आपका बच्चों भागफल है वो कितना आ गया बच्चों, आपका भागफल है वो आ गया पचपन। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं ग, इसका भाग देना है बच्चों बाईस का। तो बच्चों बाईस का पाड़ा मैं इधर लिख लेता हूँ, बाईस एकम बाईस, बाईस दूनी चौवालीस, बाईस तिया सासठ, बाईस तिया अठासी, सॉरी बाईस चौक अठासी, बाईस पंजे एक सौ दस, बाईस सिंह एक सौ बत्तीस। यहाँ पर बच्चों कितना है बारानवे, बारानवे से कम क्या है अठासी। कितनी बार बच्चों, चार बार। तो बारानवे में से किसको घटाना है अठासी को, कितना आएगा बच्चों चार। ऊपर से उतारा चार, बाईस के बारे में चौवालीस कितनी बार आते हैं बच्चों, दो बार। तो चौवालीस में से चौवालीस को घटाया बच्चों कितना आ गया जीरो। यानी कि भागफल कितना आ गया बच्चों, भागफल आपका आ गया बच्चों बयालीस, और शेषफल कितना आ गया, शेषफल आ गया बच्चों आपका जीरो। आगे बढ़ते हैं बच्चों, हल कीजिए। प्रश्न संख्या दो, यहाँ पर भी हमें क्या देना है बच्चों, भाग देना है। देखिए बच्चों यहाँ पर हमें दो सौ छप्पन में भाग देना है किसका, चार का। बच्चों चार के पहाड़े में चौबीस आता है कितनी बार, छह बार, चार छह चौबीस, पीछे कितना बचा एक, एक और छह बच्चों कितना हो गया सोलह। तो चार के पहाड़े में सोलह आता है चार बार। तो यहाँ पर आपका जो भागफल है वो कितना आएगा, चौसठ आएगा। फिर ख, आठ सौ चालीस में बच्चों भाग देना है किसका, पंद्रह का। तो बच्चों पंद्रह पंजे कितना होता है पिछहत्तर, कितना होता है पंद्रह पंजे पिछहत्तर। बच्चों चौरासी में से पिछहत्तर जाएगा तो कितना आएगा बच्चों नौ, पीछे कितना बचेगा जीरो। तो बच्चों पंद्रह छह नब्बे होता है, तो आपका भागफल कितना आएगा छप्पन। फिर बच्चों किसका भाग देना है अट्ठाईस का। तो बच्चों अट्ठाईस का भाग कितनी बार जाएगा देखो, अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, बयालीस में से कितना घटाना है बच्चों अट्ठाईस, कितना आएगा बच्चों बारह में से आठ गया तो चार, तीन में से दो गया तो एक, यानी कि चौदह, और पीछे जा कितना आ गया जीरो। बच्चों अट्ठाईस के पाड़े में एक सौ चालीस आते हैं पांच बार, कितने आते हैं पांच बार, तो आपका भागफल कितना आ जाएगा पंद्रह। आगे बढ़ते हैं बच्चों घ, छह सौ बहत्तर में भाग देना है चौदह का। तो बच्चों चौदह का पाड़ा इधर मैं लिख लेता हूँ, चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, फिर चौदह सौ छिहत्तर, यहाँ पर कितना है बच्चों सड़सठ। कितनी बार जाएगा बच्चों चौदह का है, चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तेरह बयालीस, बच्चों चौदह चौक छप्पन, ठीक है गलती हो गई। चौदह चौक कितना आएगा बच्चों, चौदह चौक आएगा आपका छप्पन। तो भाग कितनी बार जाएगा, चार बार। सड़सठ में से कितना घटाना है बच्चों, छप्पन, तो सड़सठ में से बच्चों छप्पन जाएगा, कितना बचेगा, ग्यारह। तो यहाँ पर ग्यारह बचा, पीछे दो, एक सौ बारह। बच्चों चौदह के पाड़े में एक सौ बारह आते हैं आठ बार, तो आपका भागफल कितना आएगा, अड़तालीस। फिर बच्चों ग आठ सौ पिचहत्तर में भाग देना है पच्चीस को, तो बच्चों पच्चीस का भाग कितनी बार जाएगा, तीन बार, कितना आएगा बच्चों, पिचहत्तर। सत्ताईस में से पिचहत्तर घटाना है, सात में से पांच गया तो दो, आठ में से सात गया तो एक, पीछे बचा पांच, एक सौ पच्चीस। बच्चों पच्चीस के पहाड़े में एक सौ पच्चीस आता है पांच बार, तो आपका भागफल कितना आएगा, पैंतीस। फिर बच्चों सात सौ बानवे में भाग देना है बारह का, तो बच्चों बारह छिंग कितना होता है, बहत्तर, तो उन्यासी में से बहत्तर जाएगा, कितना बचेगा बच्चों, सात, सात और दो, बारह छिंग बहत्तर, यानी आपका भागफल कितना आएगा, छियासठ आएगा। ठीक है बच्चों, आगे प्रश्न संख्या तीन हल कीजिए। यहाँ पर भी हमें क्या देना है बच्चों, भाग देना है। तो देखो चार सौ बीस में किसका भाग देना है, पंद्रह का। कितनी बार जाएगा बच्चों, अट्ठाईस बार। अब मैं बार बार सबको नहीं समझा रहा हूँ, आप पंद्रह का पहाड़ा लिख ले और भाग दे दे। ठीक है बच्चों, आप चाहे तो देखो पंद्रह दूनी तीस, ठीक है, पीछे बचा बारह, बारह और पीछे बचा जीरो, एक सौ बीस, पंद्रह आठ एक सौ बीस। फिर बच्चों भाग देना है पंद्रह का पाँच सौ पचपन में, भाग देना है पाँच सौ पचपन में, कितनी बार जाएगा बच्चों, सैंतीस बार जाएगा। ठीक है, फिर बच्चों पंद्रह का भाग देना है दो सौ पिचासी में, कितनी बार जाएगा बच्चों, उन्नीस बार जाएगा। फिर पंद्रह का भाग देना है तीन सौ तीस में, कितनी बार जाएगा बच्चों, बाईस बार जाएगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर बच्चों बारह का भाग देना है एक सौ अड़सठ में, बच्चों बारह एकम बारह, पीछे बचा चार, चार और आठ अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, कितनी बार जाएगा, चौदह बार। बारह का भाग एक सौ चौवालीस में, बारह एकम बारह, पीछे बचा दो, दो और चार चौबीस, बारह दूनी चौबीस। यहाँ पर बच्चों तीन सौ चौबीस में बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बत्तीस में से चौबीस गया, कितना बचा आठ, आठ और चार चौरासी, बारह सत्ते चौरासी। फिर बच्चों बारह एकम बारह, पीछे बचा आठ, आठ और चार चौरासी, बारह सत्ते चौरासी। ठीक है, आगे बच्चों तीन सौ चौहत्तर में भाग देना है सत्रह का, बच्चों सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, पीछे बचा तीन, तीन और चार चौंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस। बच्चों भाग देना है छह सौ छियालीस में, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तिया इक्यावन। ठीक है, चौसठ में से इक्यावन गया बच्चों, चौसठ में से इक्यावन जाएगा, कितना बचेगा तीन और एक तेरह, और पीछे कितना बचा था छह, एक सौ छत्तीस। बच्चों सत्रह के पहाड़े में एक सौ छत्तीस आता है आठ बार।
फिर बच्चों आठ सौ सोलह में तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह चौक अड़सठ। ठीक है बच्चों, इक्यासी में से कितना घटाना है, अड़सठ। ग्यारह में से आठ गया तो तीन, सात में से एक गया तो एक, पीछे बचा छह, एक सौ छत्तीस। कितनी बार आता है, आठ बार। फिर बच्चों सत्रह का भाग नौ सौ बावन में तो सत्रह सत्रह पंजे पिचासी, पीछे बचा दस, दस और जीरो यानी एक सौ दो, तो सत्रह सिंह एक सौ दो कितना आएगा, छप्पन। ठीक है बच्चों, ये था प्रश्न संख्या तीन। आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या चार, हल कीजिए। क्या करना है, चार सौ पचास में बच्चों भाग देना है किसका, बारह का। तो बच्चों चार सौ पचास में हम भाग देंगे किसका, बारह का। तो बच्चों देखो कितना आएगा, तो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस। ठीक है, बारह तिया छत्तीस, तो तीन भागफल आ गया छत्तीस। पंद्रह में से छह गया, पंद्रह में से छह गया तो बच्चों नौ, यहाँ पर तीन में से तीन गया तो जीरो, यहाँ पर जीरो। तो बच्चों बारह के पहाड़े में नब्बे नहीं आते, कितना आता है चौरासी। तो बारह सत्ते चौरासी, पीछे बच गया छह, तो यहाँ पर भागफल छह और आपका सॉरी बारह सत्ते चौरासी, यानी कि भागफल में कितना लिखेंगे सात, और शेषफल कितना बच जाएगा, छह बच जाएगा। यानी सैंतीस बार भागफल भाग पूरा पूरा जाएगा और पीछे छह शेषफल बच जाएगा। फिर बच्चों सात सौ छत्तीस में भाग देना है चौबीस का, तो बच्चों सात सौ छत्तीस में चौबीस का जो भाग है वो तीस बार पूरा पूरा जाएगा और पीछे जो शेषफल बचेगा वो कितना बचेगा बच्चों, सोलह बचेगा। कितना बचेगा, सोलह आपका क्या बचेगा, शेषफल बचेगा। देखो बच्चों चेक करके भी आपको बता देता हूं, यहाँ पर सात सौ तिहत्तर, सात सौ छत्तीस सॉरी, तो चौबीस के पाड़े में चौबीस एकम चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तिया बहत्तर, ठीक है बहत्तर, तिहत्तर में से बहत्तर गया, कितना बचा बच्चों एक, एक और छह यानी कि सोलह। तो यहाँ पर भागफल में तीस आ जाएगा और शेषफल कितना बचेगा, सोलह बचेगा। ठीक है, यहाँ पर जीरो क्यों उतरेगा, क्योंकि यहाँ पर हम दो अंक साथ में उतार रहे हैं। ठीक है, अगला बच्चों छह सौ सैंतीस में भाग देना है पंद्रह का, तो बच्चा पंद्रह चौक कितना होता है साठ, पीछे बचा तीन, तीन और सात कितना हो गया पैंतीस, तो पंद्रह दूनी तीस, पीछे भागफल कितना बच गया, भागफल हो गया बयालीस और शेषफल बच गया सात। आगे बच्चों नौ सौ पैंसठ में भाग देना है किसका, सत्ताईस का, तो बच्चों सत्ताईस का भाग कितनी बार जाएगा, तीन बार, कितना होगा इक्यासी, छह में से एक गया तो पांच, नौ में से आठ गया तो आपका एक, पीछे बचा पांच, एक सौ पचपन। तो बच्चों सत्ताईस के पाड़े में एक सौ पचपन तो नहीं आता, कितना आता है एक सौ पैंतीस, कितनी बार बच्चों पांच बार, तो पीछे कितना बच गया बीस, तो शेषफल आ गया बीस। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पांच, जंगल में होने वाली छलांग दौड़ में भाग लेने के लिए मिंटू मेंढक, चीकू खरगोश और मीतू बंदर पहुंचे हैं। प्रश्न संख्या एक, मिट्टू मेंढक एक छलांग में चार सीढ़ियां चढ़ता है, वह अब तक एक सौ चालीस सीढ़ियां चढ़ चुका है, उसने कितनी छलांगें लगाई है? तो बच्चों आपको क्या करना है, एक सौ चालीस में किसका भाग देना है, चार का भाग देना है। बच्चों चार तिया बारह, पीछे बचा दो, दो और जीरो बीस, चार पंजे बीस, यानी उसने कितनी छलांगें लगाई है बच्चों, उसने अभी तक पैंतीस छलांगें लगाई है। कितनी छलांगें लगाई है, पैंतीस। दूसरा बच्चों, चीकू खरगोश एक छलांग में कितनी चिड़िया चढ़ रहा है, पांच, तो अब तक वह एक सौ पच्चीस चिड़िया चढ़ चुका है, तो उस कितनी छलांगों में वो यहाँ तक पहुंचा होगा? तो बच्चों हम क्या करेंगे, बच्चों हम एक सौ पच्चीस के अंदर इसका भाग देंगे, पांच का भाग देंगे। बच्चों पांच दूनी दस, पीछे बचा दो, दो और पांच पच्चीस, पांच पंजे पच्चीस, यानी उसने कितनी छलांगें लगाई है बच्चों, उसने पच्चीस छलांगें लगाई है। ठीक है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह बच्चों हमने आपके गणित विषय की workbook के कार्यपत्रक ग्यारह के सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।